आज हम इंग्लिश की grammar power drill part one start करेंगे। हम करेंगे use of A and N. जैसे कि हमने पिछले चैप्टर में, फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था कि हमारे जो इंग्लिश के लेटर्स होते हैं उसमें कुछ वॉवल्स होते हैं और कुछ कॉन्सोनेंट्स होते हैं। वॉवल्स कितने होते हैं? फाइव होते हैं, ए ई आई ओ यू, जैसा कि इसमें दिखाया भी गया है, है ना। और जितने इसके अलावा जितने भी लेटर्स होते हैं वो सब कॉन्सोनेंट होते हैं। हमें और ए और एन के लिए हमें इनकी क्यों ज़रूरत पड़ती है? ए और एन के लिए हमें इसकी इसलिए ज़रूरत है क्योंकि इनके रूल्स इनके साथ बने हुए हैं। जो वर्ड्स वॉवल से स्टार्ट होंगे, यानी जो वर्ड ए से, ई से, आई से, ओ से या यू से स्टार्ट होगा, उससे पहले हम एन लगाएंगे, ए एन एन। और जो वर्ड्स इनसे स्टार्ट नहीं होते हैं उनके साथ हम ए लगाते हैं। जैसे कि अब नीचे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, देखिए A is used before consonant. Let us read some examples. जैसे बॉय बी से स्टार्ट हुआ तो क्या लगा है? ए लगा है। काउ सी से स्टार्ट हुआ तो क्या लगा है? ए लगा है। वेल डब्ल्यू से स्टार्ट हुआ तो क्या लगा? ए, क्योंकि ये सब कॉन्सोनेंट हैं। स्पेरो एस से स्टार्ट हुआ, ए लगा, ठीक है। लेकिन अब नेक्स्ट देखिए, एप्पल ए से स्टार्ट हुआ है, ए क्या है? ए ई आई ओ यू। ये आपको याद रखना है, बोल बोल कर याद करनी है ये। और एप्पल जो है ए से स्टार्ट होता है, एन आया। एलिफेंट ई से स्टार्ट होता है, एन आया। आइसक्रीम आई से स्टार्ट होता है, एन आया, है ना। इसी तरह से देखिए नीचे भी अम्ब्रेला you से स्टार्ट होता है, एन आया। और आउल ओ से स्टार्ट होता है तो भी क्या आया? एन आया। यानी ए ई आई ओ यू, सिर्फ ये पांच लेटर्स अगर आपको याद रहते हैं, ये वॉवल्स हैं, ये बहुत काम आएंगे आगे। इनको तो आप टिप्स पे A E I O U, A E I O U five time, five times, ten times बोलो, ये लर्न हो जाएंगे आपको, राइट। और फिर आपको ए और एन यूज़ करना बहुत अच्छे से आ जाएगा। ये कुछ आगे एग्जाम्पल दिए गए हैं, मैं इनको पढ़कर सुनाती हूँ। A cat, a doll, a gun, a house. A होता क्या है? ए मीन्स एक और एन मीन्स, एन मीन्स भी एक ही होता है। फिर हम अलग अलग क्यों लगाते हैं? रूल्स हैं बस, क्योंकि जो कॉन्सोनेंट उनके साथ ए आएगा और जो वॉवल्स हैं उनके साथ भी एन आएगा। तो मीनिंग दोनों का सेम है। A house, a kite, a mouse, a pen, a rose, a skirt, a watch.
और एन वाले पढ़ेंगे हम। An aeroplane, an ant, an egg, an eagle, an ice, an igloo, an ostrich, an orange, an umpire, an unicorn, right. Next है let us execute, tick the correct answers. अब इसमें आपको ये पिक्चर दी गई है, ये क्या है? मंकी है। अब मंकी किससे स्टार्ट हो रहा है? एम से। तो अब आपको ये बताना ए आएगा या एन? ए आएगा, क्योंकि वॉवल तो नहीं है ना एम। इसके बाद देखिए ये एलिफेंट है, एलिफेंट के साथ क्या आएगा? एन आएगा। अब मैंने टिक किया नहीं है, आपको सुनकर करना है, एन पर टिक करना है। ये एरोप्लेन है, एरोप्लेन के साथ क्या आएगा? एन आएगा, राइट, क्योंकि ए से स्टार्ट हो रहा है, ए वॉवल है। और ये है स्नेक, है ना, स्नेक एस से स्टार्ट हो रहा है, एस तो वॉवल नहीं है इसलिए इसके साथ ए आएगा, राइट। ये आपका नेक्स्ट पेज आ गया है, इसमें भी आपको ए और एन का ही भरना है। ये देखिए मैंने भर के दिया हुआ है, an eagle, a good girl, an ice cream, a gold fish, an umbrella. जहाँ वॉवल्स हैं वहाँ एन का यूज़ किया गया है। An owl, an ice cream, a tasty cake, a broken leg, an orange. इसके बाद ये आपको पिक्चर्स मैच करनी है कि किसके साथ में ए आएगा और किसके साथ में एन आएगा, राइट। ये ए के साथ कौन कौन से आएंगे? ए रोज़, पहले रोज़ की पिक्चर और फिर ये रोज़ लिखा हुआ है, इसको मैच करना है, ठीक है। इसके बाद ये नंबर टू पर डियर है, डी से स्टार्ट हो रहा है तो इसके साथ भी ए ही आएगा और ये डियर इसे मैच कर दिया हमने, राइट। ये एन है, एन किसके साथ आएगा? अम्ब्रेला, you for umbrella होता है, ये देखिए यू से स्टार्ट हो रहा है, है ना, और ये एलिफेंट भी ई से स्टार्ट हो रहा है, तो इनके साथ दोनों के साथ आपको पिक्चर मैच करनी है। ये भी बहुत सिंपल है।